जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम आपको दिखाएँगे कि किस प्रकार से आपके एक आईडी को दोनों तरफ़ से एक ही बार में स्कैन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने उसका आईडी को रख दिया स्कैनर पे। तो सबसे पहले हम इसे एडजस्ट कर लेंगे ऊपर की तरफ़ एक साइड से, और अब हम कंप्यूटर स्क्रीन पर अपने स्कैनर को ऑन करेंगे। जैसे हमने स्कैन ऑन कर दिया, इसने स्कैन करना चालू कर दिया है। अब जैसे ही ये स्कैनर इस स्कैनर में आधे तक पहुंचेगा, हम इसे स्कैनर को उठाएँगे और उसे दूसरी तरफ़ से नीचे की तरफ़ रख देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी आधा कंप्लीट हो चुका है। हमने इसको ऊपर उठाया और दूसरी तरफ़ से नीचे की साइड रख दिया। अब हम ये जो हमारा स्कैन है ये दोनों तरफ़ से आ जाएगा कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो अभी देखते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा स्कैन हो चुका है और हमारी ये फाइल पीडीएफ में सेव होकर आ चुकी है। अब हम इसे ओपन करेंगे तो देखते हैं कैसी स्कैनर आई है। अच्छा, हमने इसके स्कैन किया तो इसे ओपन किया, तब देखिए इस प्रकार से आई है। हम इसे ब्लैक स्पॉट को हटाना है तो हम क्या करेंगे, इसको बंद करेंगे और सिंपल इसको राइट क्लिक करके ओपन विद में एडोब फोटोशॉप में खोल लेंगे। जैसे ही एडोब फोटोशॉप में ओपन होता है तो अब हम क्या करेंगे, इरेजर की मदद से इस ब्लैक स्पॉट को हटा लेंगे, ब्लैक लाइनों को हटा लेंगे। तो हमारा ये फोटोशॉप ओपन हो रहा है, हम थोड़ा इंतज़ार करेंगे। अभी ओपन हो चुका है। अब हम इसे यहाँ से सिंपली बड़ा कर लेंगे और इरेजर पे जाएंगे और इरेजर पे जाने के बाद हम यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और इसके साइज़ को एडजस्ट करेंगे। साइज़ हमने यहाँ से बढ़ा ली है, हमारा इरेजर अभी छोटा है, हमने और बड़ा कर लिया। अब जैसे हमने एक, एक बार क्लिक किया तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा गायब हो रहा है। तो इस प्रकार से ये गायब हो चुका है हमारा ब्लैक स्पॉट। हमारी आईडी पूरी तरह से दोनों तरफ से एक ही बार में स्कैन हो चुकी है और भी original side में, original size में हम इसे सेव कर लेंगे। यहाँ से हमने यहाँ से सेव कर लिया और ये हमारा पीडीएफ में सेव हो चुका है। हमने ऐसे यहाँ से बंद कर लिया। अब ओपन करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा आईडी, आईडी एकदम साफ़ सुथरा स्कैन हो चुका है। हम इसे आराम से इसके Zerox के लिए भी print कर सकते हैं और कहीं भी अपलोड करना हो तो इसे अपलोड भी कर सकते हैं।